दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihar समाचार में। दोस्तों, चलिए bihar के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप bihar के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे बड़ी खबर, bihar में अनलॉक, खुलेंगे स्कूल कॉलेज, सरकारी कार्यालयों में केवल टीका लेने वालों को ही मिलेगी एंट्री, शादी में 200 लोगों को शामिल होने की अनुमति। जी हाँ, bihar में कोरोना संक्रमण की दर आधा फीसदी से नीचे आ गई है। ऐसे में कोरोना प्रतिबंधों में छूटों की मांग की जा रही थी। ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक हुई। इसमें कोरोना की स्थिति की समीक्षा के बाद लोगों को प्रतिबंधों से कई तरह की राहत दी गई है। अब पचास प्रतिशत की क्षमता के साथ आठवीं तक के स्कूल खोलने की अनुमति दी गई है। वहीं दुकानें, शॉपिंग मॉल सामान्य रूप से खुल सकते हैं। इसके अलावा शादी समारोह में दो सौ लोगों को शामिल होने की इजाजत दी गई है। इसकी जानकारी खुद सीएम ट्वीट करके दी है। अगली बड़ी खबर, लता मंगेशकर के निधन पर दो दिन का राष्ट्रीय शोक, आधा झुका रहेगा तिरंगा, अंतिम संस्कार में शामिल हुए पीएम मोदी। जी हाँ, देश के सर्वोच्च अलंकरण भारत रत्न से सम्मानित मशहूर गायिका लता मंगेशकर के निधन पर देश में दो दिन का राजकीय शोक घोषित किया गया है। सरकार के सूत्रों ने बताया है कि इस दौरान राष्ट्रीय ध्वज आधा झुका रहेगा। आपको बता दें कि उनका अंतिम संस्कार कल शाम साढ़े छह बजे के करीब पूरे राज्य के सम्मान के साथ मुंबई के शिवाजी पार्क में किया गया। इस दौरान उनके शव को तिरंगे से लिपटाया गया और सशस्त्र सेना के जवान अंतिम संस्कार में उन्हें अंतिम सलामी दिए। अगली बड़ी खबर, लता मंगेशकर के निधन पर bihar में शोक, भोजपुरी से लेकर मैथिली में भी गाया था गाना, सीएम नीतीश ने बताया अपूर्णीय क्षति। जी हाँ, भारत की अमूल्य रत्न सुर सामग्री लता मंगेशकर का कल निधन हो गया। कोरोना की कसर का आवाज देश की स्वर कोकिला की लेल गई। उनके निधन की खबर सुनते ही पूरे bihar में शोक की लहर दौड़ गई है। बच्चे बुजुर्ग से लेकर युवाओं तक के लिए यह सूचना सदमे से कम नहीं है। लता दी ने हिंदी के अलावा मैथिली और भोजपुरी गाने को भी आवाज दी थी। मैथिली के उनके गाए गीत सुन सुन रसिया आज भी मिथिला वासियों की जुबान पर है। उनके निधन पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि लता मंगेशकर प्रख्यात प्रगाव गायिका थी। उन्हें Bharat Ratna, Padma Vibhushan, Dada Saheb Phalke, Filmfare lifetime achievement पुरस्कार समेत कई अन्य किताबों से सम्मानित किया गया था। राज्यसभा की भी सदस्य रही है। उनका निधन देश के लिए अपूर्णीय क्षति है। अगली बड़ी खबर, कोरोना की पाबंदी खत्म होते ही तेजस्वी का ऐलान, बेरोजगारी रैली के लिए bihar यात्रा पर निकलेंगे। जी हाँ, bihar में कोरोना की तीसरी लहर थमने और सरकार की तरफ से छूट के ऐलान के साथ ही नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव एक्शन में आ गए हैं। तेजस्वी यादव ने ऐलान किया है कि वो बेरोजगारी रैली के लिए आयोजन को लेकर अब bihar के दौरे पर निकलने वाले हैं। तेजस्वी ने कहा है कि उनकी पार्टी का अधिवेशन खत्म होने के बाद जिला स्तर पर कार्यक्रम तय किया जाएगा और उसके बाद bihar दौरे पर वह युवाओं से संवाद करने निकलेंगे। तेजस्वी यादव ने बताया कि आज सारी पाबंदियां खत्म हो रही है, अब राष्ट्रीय अधिवेशन की बैठक होगी।
जिसमें बेरोजगारी हटाओ रैली को लेकर बातचीत की जाएगी। नीतीश सरकार पर हमला बोलते हुए तेजस्वी यादव ने कहा कि सरकार ने 19 लाख लोगों को रोजगार देने की बात कही थी, अब सरकार बताए कि कितने लोगों को रोजगार मिला है। उन्होंने यह भी कहा कि अब मौजूदा सरकार पर किसी को भरोसा नहीं है, सरकार की असलियत अब उसके सामने आ गई है। पढ़े लिखे छात्र रोजगार के लिए सड़क पर नजर आ रहे हैं। रेलवे जैसे संस्थान आज खत्म हो रहा है। वहीं अगली बड़ी खबर, बेरोजगारी के सवाल लेकर सड़क पर उतरेंगे चिराग। पटना में 15 फरवरी को राजभवन मार्च। जी हां, अपने राजनीतिक अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे लोक जनशक्ति पार्टी यानी रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान ने आखिरकार अब सड़क पर उतरने का फैसला कर लिया है। चिराग पासवान की पार्टी बेरोजगारी समेत बिहार के अन्य मुद्दों को लेकर सड़क पर उतरने जा रही है। लोक जनशक्ति पार्टी ने 15 फरवरी को पटना में राजभवन मार्च बुलाया है। पार्टी इसकी तैयारी में अभी से जुट गई है। उन्होंने प्रवक्ताओं को टास्क दे दिया है कि नीतीश सरकार पर चुन चुन कर निशाना साधे, इसके लिए अपने डेटा को मजबूत करे और सरकार जिन मोर्चों पर विफल रही है उसे मीडिया के सामने जाकर मजबूती के साथ उठाए। अगली बड़ी खबर, बिहार में प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में 50% सीटों की फीस सरकारी कॉलेज के बराबर। जी हाँ, डॉक्टर की पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट के लिए अच्छी खबर है। अगर वह प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई करना चाहते हैं तो उन्हें महंगी फीस से राहत मिलेगी, क्योंकि निजी मेडिकल कॉलेज में आधे सीटों पर फीस सरकारी मेडिकल कॉलेज के फीस के बराबर होगी, जबकि बाकी पचास फीसदी सीटों पर जबकि बाकी पचास फीसदी सीटों पर फीस का निर्धारण वास्तविक लागत के आधार पर होगा। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने नए सत्र से मेडिकल कॉलेजों के लिए यह नियम बना दिया है। इस बाबत गुरुवार को आदेश भी जारी कर दिए गए हैं। बड़ी खबर, बिहार में सुबह में बढ़ेगा कोहरा, उत्तर बिहार में कोल्ड डे के रहेंगे हालात। औरंगाबाद में सबसे सर्द रात, मुजफ्फरपुर में दिन में सबसे ठंडा। जी हाँ, बारिश होने के बाद एक बार फिर सुबह में ठंड में भारी बढ़ोतरी हुई है। हवा ने भी रुख बदला है और पिछले 24 घंटे में उत्तर पश्चिमी हवाओं के प्रभाव से न्यूनतम तापमान में भारी गिरावट आई है। औरंगाबाद में देहरादून और जम्मू जैसी ठंड रही है। यहाँ चार दशमलव दो डिग्री सेल्सियस तक न्यूनतम पारा नीचे आया है। आपको बता दें कि राज्य में कई जगहों पर घना कोहरा रहा है और दृश्यता काफी कम रही है। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि कोहरे की सघनता पूरे प्रदेश में बनेगी। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक उत्तर बिहार में अगले 24 घंटे में कोल्ड डे जैसी परिस्थिति रह सकती है। हालांकि बाकी जगहों पर तापमान में विशेष बदलाव के आसार नहीं है। अगली बड़ी खबर, अंडर 19 वर्ल्ड कप फाइनल में भारत बना चैंपियन, इंग्लैंड को चार विकेट से हराकर पांचवा खिताब जीता। जी हां, भारत की अंडर 19 टीम ने वेस्ट इंडीज की धरती पर इतिहास रच दिया है। टीम इंडिया एक बार फिर वर्ल्ड चैंपियन बन गई है। वेस्ट इंडीज में इंग्लैंड के खिलाफ खेले गए अंडर 19 वर्ल्ड कप को भारत ने जीता है और रिकॉर्ड पांचवी बार ट्रॉफी पर अपना नाम छपवाया है। इंग्लैंड ने फाइनल मुकाबले में एक सौ नब्बे रन बनाए थे और भारत को एक सौ नब्बे का लक्ष्य मिला था। टीम इंडिया ने सैतालीस दशमलव चार ओवर में ही छह विकेट खोकर एक सौ पंचानवे रन बना लिए।
अगली बड़ी खबर, दो दिनों की बारिश से हुए फसल नुकसान की सरकार ने मांगी पूरी रिपोर्ट। कृषि मंत्री ने कहा है किसानों को मिलेगा मुआवजा।
जी
पिछले दो दिनों से राज्य में हुई बारिश और कई जगहों पर गिरने से हुई फसल क्षति के बाद कृषि विभाग एक्शन में आ गया है। बिहार के कृषि मंत्री के निर्देश पर सभी जिलों से बारिश के कारण हुए नुकसान की भरपाई की पूरी रिपोर्ट मांगी गई है। वहीं पिछले साल खरीफ मौसम के दौरान बाढ़ और अतिवृष्टि से फसल क्षति के लिए किसानों को मुआवजा राशि भेजी जा रही है। अगली बड़ी खबर, राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेजों में बीपीएससी सहायक प्रोफेसर अंग्रेजी, हिंदी व लेक्चरर भर्ती के लिए अभ्यर्थियों के लिए अहम सूचना जारी। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग ने राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेजों में बीपीएससी सहायक प्रोफेसर अंग्रेजी, हिंदी व लेक्चरर भर्ती के लिए अभ्यर्थियों के लिए अहम सूचना जारी की है। बीपीएससी के नोटिस के अनुसार विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग बिहार के अंतर्गत राजकीय इंजीनियरिंग डिग्री कॉलेजों में सहायक प्रधान अध्यापक एवं राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थानों में वक्ता के पदों पर नियमित नियुक्ति के लिए आयोग ने विज्ञापन संख्या छप्पन दो हजार बीस, साठ दो हजार बीस, इकसठ दो हजार बीस व बासठ दो हजार बीस के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए थे। भर्ती प्रक्रिया के क्रम में अभ्यर्थियों को आयोग कार्यालय में आवेदन की हार्ड कॉपी भी भेजी जाना था, लेकिन आयोग द्वारा निर्धारित तारीख में कुछ आवेदकों ने आवेदन की हार्ड कॉपी अभी तक आयोग कार्यालय में जमा नहीं कराई है। जिन अभ्यर्थियों ने स्पीड पोस्ट या निबंधित डाक से आवेदन भेजे है वो सबूत के तौर पर स्पीड पोस्ट की स्लिप और आवेदन की हार्ड कॉपी 17 फरवरी तक आयोग कार्यालय के पते संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक बिहार लोक सेवा आयोग पटना पर भेज सकते हैं। अगली बड़ी खबर, आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए अब आपको नहीं काटने होंगे चक्कर, घर बैठे इस तरह करें आवेदन। जी हाँ, आयुष्मान भारत का कार्ड बनाने के लिए अब वसुधा केंद्र और पंचायत कार्यालय के चक्कर नहीं काटने होंगे। अब घर बैठे ऑनलाइन ही कार्ड बनाया जाएगा। इसके लिए सरकार ने पोर्टल लॉन्च किया है। इसी पोर्टल से अब कार्ड बनाया जा सकेगा। अभी वसुधा केंद्र या पंचायत कार्यालय से कार्ड बनवाने में करीब एक से डेढ़ महीने का वक्त लगता है, लेकिन ऑनलाइन पोर्टल पर अब हफ्ते से 10 दिन में बन जाएगा। आयुष्मान भारत से जुड़े एक पदाधिकारी ने बताया कि लाभार्थियों को कार्ड बनाने के लिए पोर्टल पर आवेदन करना होगा।
यहाँ
यहाँ जाकर अगर पहले से आवेदन किया हुआ कार्ड बन गया है तो वह डाउनलोड भी हो सकेगा। बड़ी खबर, बिहार में फरवरी में भी नहीं मिलेगी ठंड से राहत, अगले हफ्ते फिर बारिश के आसार। जी हाँ, अमूमन फरवरी माह में ठंड से राहत मिलने लगती है, लेकिन राजधानी समेत पूरे सूबे में इस बार ठंड अधिक समय तक रहेगी। दरअसल पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता और अधिकतर राज्य के मौसमों को प्रभावित कर रही है। जलवायु और मौसम के जानकार इसके पीछे जलवायु परिवर्तन को भी एक बड़ी वजह मान रहे हैं। अगले हफ्ते पूरे बिहार में फिर से बारिश के आसार है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विवेक सिन्हा बताते हैं कि इस परिवर्तन ने न केवल मानसून सीजन को बल्कि शीतकालीन सत्र को भी पूरी तरह से प्रभावित किया है। इन दिनों बादलों की उग्रता यानी भारी बारिश और गरज की घटनाओं में बढ़ोतरी हुई है।
अगली बड़ी खबर, देश के सभी पंचायतों का मास्टर प्लान बनाएगी केंद्र सरकार, गांव में लोन लेना होगा आसान। जी हाँ, राज्यों के सहयोग से केंद्र सरकार अगले 25 वर्षों में यानी दो तक देश के सभी पंचायतों का मास्टर प्लान बनाएगी। इस पहल से गांवों में लोगों को होम लोन लेना आसान हो जाएगा। इसके साथ ही स्थानीय बुनियादी ढांचे, विकासात्मक आवश्यकताओं, रोजगार के अवसरों और पंचायतों के संसाधनों को बढ़ावा देने का प्रयास हो।
गा
केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने रविवार को पत्रकारों से बातचीत में यह बात कही है। भाजपा प्रदेश मुख्यालय में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए गिरिराज सिंह ने पंचायतों के व्हाट्सएप ग्रुप बनाने की अपील की है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि व्हाट्सएप ग्रुप में पंचायतों के प्रतिनिधियों के एक साथ महिला, एक युवा और बुजुर्ग को जरूर शामिल किया जाए। साथ ही मंत्री ने हर जिले में लोकपाल की तैनाती सुनिश्चित करने की राज्य सरकारों का ध्यान आकृष्ट किया है। अगली बड़ी खबर, एसएससी इस महीने देगा चार परीक्षाओं का परिणाम, अभ्यर्थियों को लंबे समय से है इंतजार। जी हाँ, कर्मचारी चयन आयोग पूर्व में आयोजित चार परीक्षाओं का परिणाम घोषित कर सकता है। इसकी तैयारी चल रही है। परिणाम का विद्यार्थी को लंबे अरसे से इंतजार है।
है।
रिजल्ट आने के बाद सफल अभ्यर्थियों को अगले चरण में शामिल होने का मौका मिलेगा। सबसे पहले 15 फरवरी तक संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा 2019 का फाइनल परिणाम शामिल होने की संभावना है।
है।
वहीं 28 फरवरी तक संयुक्त उच्च माध्यमिक प्लस टू स्तरीय परीक्षा 2019 का स्किल टेस्ट का परिणाम जारी हो सकता है।
है।
साथ ही मल्टीटास्किंग नॉन टेक्नीशियन कर्मचारी परीक्षा 2020 के पेपर वन का परिणाम 28 तक आएंगे। अगली बड़ी खबर, bihar में रोटेशन से होगी स्कूलों में उपस्थिति, छह फीट की दूरी पर बैठेंगे छात्र, जाने कुछ जरूरी बात। जी हाँ, प्रदेश भर में सोमवार यानी आज से प्रारंभिक माध्यमिक, उच्च माध्यमिक विद्यालय, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय और अन्य शिक्षण संस्थान खुल जाएंगे।
ते गे
पचास प्रतिशत बच्चों की उपस्थिति के साथ ही सभी पहली से आठवीं तक के विद्यालय संचालित होंगे। शेष पचास प्रतिशत बच्चे दूसरे दिन कक्षा में आएंगे, यानी रोटेशन के तहत बच्चों की उपस्थिति होगी।
गी
यही व्यवस्था क्रमबद्ध से चलेगी। अधिक नामांकन वाले शिक्षण संस्थान दो पाली में संचालित होंगे।
गे
नौवीं से ऊपर के विद्यालय एवं अन्य शिक्षण संस्थान सौ प्रतिशत विद्यार्थियों की उपस्थिति के साथ संचालित किए जाएंगे।
गे
सभी संस्थान कोरोना प्रोटोकॉल का सख्ती से अनुपालन सुनिश्चित कराएंगे।
गे।
आज के लिए आपका सवाल बताएं कि bihar अनलॉक में उन किन चीजों में छूट मिलनी चाहिए थी, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।